सिर्फ रात को सोते समय एक मुट्ठी चावल लेकर मेरे बताए हुए जगह पर रख दीजिएगा। सुबह से ही वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। जैसे ही एक मुट्ठी चावल लेकर के मेरे बताए हुए जगह पे रात को रख दीजिएगा, ये जादू टोना वशीकरण हो जाएगा उस स्त्री के लिए। और सुबह से ही वो आपके प्यार में बेचैन होकर, आपके प्यार में दीवानी होकर आपसे मिलना चाहेगी, आपसे बात करना चाहेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। यदि किसी पुरुष के लिए कर रहे हैं तो वह पुरुष सुबह तक आपका दीवाना बन जाएगा। किसी लड़की को अपने प्यार में दीवानी बनाना है, किसी शादीशुदा महिला को अपने प्यार में बेचैन करना है, तो सिर्फ रात को सोते समय एक मुट्ठी चावल लेकर मेरे बताए हुए जगह पे रख देना है, आपका काम बन जाएगा। सुबह से ही वो स्त्री आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर देगी, वह खुद आपसे मिलने के लिए आएगी, यानी कि आपके प्यार में बेचैन हो जाएगी, दीवानी हो जाएगी। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप सभी को मालूम होगा कि चावल का प्रयोग शुभ कार्य में किया जाता है। शादी विवाह या किसी प्रकार की पूजा अक्षत के रूप में चावल का प्रयोग किया जाता है। और इसी चावल को एक मुट्ठी लेकर के मेरे बताए हुए जगह पे रात के समय रख देते हैं तो सुबह से ही सुबह से ही वह स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, वह लड़की पल पल आपको याद करेगी। यानी कि आपका प्यार, आपके प्यार में बेचैन होकर छटपटाकर आपके पास खुद फोन करेगा। आइए बताते हैं कि कैसे एक मुट्ठी चावल रात को सोते समय यहाँ पे रख दीजिएगा तो सुबह से ही आपका प्यार आपको मिल जाएगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप वशीकरण करना चाहते हैं, किसी को वश में करना चाहते हैं, किसी को पाना चाहते हैं, तो सही से इस वशीकरण को समझ लीजिए और रात को सोते समय इसको कर दीजिएगा, सुबह से ही वो आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। आइए बताते हैं। सिर्फ एक मुट्ठी चावल आप ले लीजिएगा। सबसे पहले सबसे पहले एक मुट्ठी चावल ले लीजिएगा और जिस भी लड़की को अपने पीछे दीवानी बनाना चाहते हैं, अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं, उसका नाम लेकर आपको ये टोटका करना है। कैसे करना है आइए बताते हैं। जैसे ही आप चावल को अपने मुट्ठी में रख लीजिएगा, रखने के बाद में आपको क्या करना है, इस प्रकार से अपने प्यार का नाम सात बार लेना है। जैसे कि मान लीजिए कि आप किसी लड़की को वश में करना चाहते हैं और उस लड़की का नाम है नीतू कुमारी, तो आपको इस प्रकार से बोलना है, नीतू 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 नीतू, यानी कि सात बार नीतू नीतू बोलना है। आप जिसको भी वश में करना चाहते हैं उसका नाम लेंगे। मान लीजिए आप किसी लड़की को वश में कर रहे हैं, किसी शादीशुदा महिला को वश में कर रहे हैं, तो उस शादीशुदा महिला का नाम लेंगे, उस लड़की का नाम लेंगे, या किसी पुरुष के लिए कर रहे हैं तो उस पुरुष का नाम सात बार लेंगे और इस चावल पर फूंक मार देंगे। उसके बाद में इस चावल को अपने मुट्ठी में रखकर कस के दबाना है, कस कर ध्यान देना है कि बाहर से इसमें हवा भी प्रवेश ना करे। इतना कस कर दबाना है कि बाहर से इसमें हवा भी प्रवेश ना करे, इतना जोर से बंद करना है मुट्ठी को। मुट्ठी को बंद करने के बाद में आपको इस चावल को लाल कपड़े में रख देना है। रुमाल के साइज का एक लाल कपड़ा लेना है, छोटा सा टुकड़ा लेना है, लाल कपड़ा हो, उस पे रख देना है इस चावल को। रखने के बाद में इसको गांठ लगा देना है और इस चावल को जिसमें, जिस कपड़े में इस चावल को रखे हैं, लड़की का नाम लेकर लड़की के लिए टोटका कर रहे हैं, ताकि ये रात में कीजिएगा तो सुबह से ही वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाए, आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर दे। उस चावल को आपको करना क्या होगा, उसी समय रात में जय बजे कीजिए, चाहे दस बजे रात हो, तीन बजे रात हो, बारह बजे रात हो, कभी भी कीजिए। उसी क्षण जैसे ही लाल कपड़े में इसको बांध दीजिएगा, उसी क्षण इस चावल को आपको क्या करना है, अपने सर से इक्यावन बार उल्टा घुमा करके पैर से होते हुए उतार दीजिएगा। इससे क्या होगा, आपका वशीकरण और इस लड़की के नाम का वशीकरण एकदम सम्मिलित हो जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, इस चावल के पोटली को आपको उसी समय ले जाकर क्या करना है, उस लड़की के घर के दरवाजे के बाहर क्या करना है, फेंक देना है। उस लड़की के घर के दरवाजे के बाहर फेंक दीजिए। अगर यह आप नहीं कर सकते हैं, मान लीजिए कि आपके प्यार का घर दूर है, तो आप क्या कीजिएगा, उस चावल के पोटली को आप क्या कीजिएगा, अपने घर से सात बार उसको उल्टा घुमा दीजिएगा और उसको किसी भी चौराहे पर ले जाकर फेंक दीजिएगा। सुबह से ही वो स्त्री आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर देगी, वो खुद चलकर आपके पास आएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। वो आपके प्यार में इतना दीवानी हो जाएगी कि आपके बिना एक पल भी नहीं रह पाएगी। यह आजमाया गया टोटका है, बहुत ही पावरफुल है मेरे भक्तों, आप इसको जरूर कीजिएगा। जहां भी समझने में दिक्कत लगे नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी जरूर मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।